हेलो दोस्तो मैं सुभाशिश लेके आया हूँ, आज और एक निया रेसिपी, आज हम बनाएंगे अर्वी का सबजी with small prawns दोस्तो अर्वी का बहुत सारा health benefits है, like blood sugar control करता है, heart disease, anti-cancer properties, weight lose, आपका immunity boost करता है तो खाने में जरूर अर्वी रखिए दोस्तो यहाँ पर हमने 250 ग्रम अर्वी लिया है, उसका स्कीन निकाल के छोटा-छोटा पीस कर लेंगे उसको यहाँ पर उसको small pieces में करके रखा है हमने यहाँ पर small prawns लिया है, 100 ग्रम dressed small prawns, पियाज लिया है, यहाँ पर दो बड़े यहाँ पर एक बड़ा आलू लिया है, छोटा-छोटा पीस करके रखा है उसको एक निम्बू लिया है और एक पूरा लेशन लिया है, उसके कलियों को निकाल के रखा है सबसे पहले मिक्सी पे अर्भी के पीसेस को डालेंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, पेस्ट बनाएंगे उसका अर्भी का पेस्ट बनके तयार है, उसमें हम लोग एक निम्बू का रख डालेंगे अभी इसमें पियाज और लेशन डाल देते हैं और इसको अच्छे से पेस्ट बना के लेते हैं, साथ में यहाँ पे दो मिर्ची भी डाला है, पेस्ट में पेस्ट हमारा बनके तयार है, गरम पैन में अभी सर्सो का तेल डालते हैं, हमने यहाँ पे सर्सो का तेल यूज किया है, आप वेजेटेबल ओयल, कोई भी वेजेटेबल ओयल सी यूज कर सकते हो, एक चमक नमक डालते हैं और आधा चममज हल्दी रालते हैं, अभी जो बेबी प्राउंस था उसको डाल देते हैं और उसको अच्छे से फ्राई करते हैं, प्राउंस का जब फ्राई होता है, तो यह अर्भी की सबजी में प्राउंस का फ्राई का अच्छा सा स्मेल मीक्स होता है, जिससे आपका रे बेबी प्रॉंज का फ्राई हो गया है, जब भी बेबी प्रॉंज फ्राई होता है तो इसका कलर चेंज हो जाता है हमने पहले ही आलू को बारी कट के रखा था, अब इसको फ्राई करेंगे आलू फ्राई के टाइम हम लोग इसमें थोरा सा नमक और हल्दी डाल देते हैं पैन को थोरा टाइम के लिए ढग देते हैं उससे आलू पक भी जाएगा और फ्राई भी हो जाएगा आलू फ्राई हो गया है अभी गरम पेन में ऑईल डालते हैं और हम लोगों ने जो प्यास पेस्ट करके रखा था उसको डाल देते हैं अभी प्यास को अच्छे से भूनेंगे प्यास का पेस्ट जब फ्राई होने लगता है तो थोड़ा रेडिश रेडिश हो जाएगा देखिए प्यास का पेस्ट फ्राई हो गया है अभी हमने पहले जो अर्वी का पैस्ट बना के रखा था वो भी डालते है और थोड़ा सा पाने डलके इसको मिक्स कर देते यह दुनों को मिला के अच्छे से भूंते हैं अभी इसमें हम लोग आथा जमच नमक डालाएं और हल्दी डालते आथा जमच थोड़ा सा मिक्स करने के बाद इसमें मसाला डालेंगे अभी इसमें मसाला डालते हैं लाल मिर्च पाउडर एक चमच धनिया पाउडर एक चमच जीरा पाउडर एक चमच अभी सभी मसाला को इसके साथ मिक्स कर देते हैं इसको तब तक भुनेंगे जब तक यह अच्छे से फ्राई ना हो जाए देखिए फ्राई हो गया है इससे ओयल निकलने लगा है अभी इसमें आथा चमच शक्कर डालते हैं अभी इसमें जो पहले फ्राई किया हुआ था आलू देन बेबी प्राउंस यह सब मिक्स कर देते हैं थोड़ा सा पानी डालते हैं इससी यह सभी चीज मिक्सोने में इसी होगा हमारा आज का अर्बी का सबसी विद बेबी प्राउंस बनके तयार है यह पर और दो मिर्ची डालते हैं थोड़ा और स्पाइसी बनाने के लिए दोस्तों आज काई यह अर्बी का सबसी विद बेबी प्राउंस अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करना फ्रेंड्स के साथ श्यार करना और सब्सक्राइब करना अपना चैनल सिंपल रेसिपीज को हम लोग ऐसी इंट्रेस्टिंग रेसिपीज की वीडियो बजलाते रहेंगे